श्री कृष्ण मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का। आज हम बात करेंगे कुंभ राशि के राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के राशिफल में 11 नवंबर से 20 नवंबर तक के राशिफल की चर्चा करेंगे और अंत में उपाय की चर्चा भी करेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें व सुनें, तभी आप कुंभ राशि वालों के 11 नवंबर से 20 नवंबर तक के राशिफल की पूरी जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, यानी मून साइन पर। जिन लोगों को अपनी राशि नहीं पता है वो लोग अपनी जन्म कुंडली में ये देख लें कि चंद्रमा उनकी किस राशि में है। जिस राशि में चंद्रमा है वही उनकी राशि है। जिनके पास जन्म कुंडली नहीं है वो अपने नाम के पहले अक्षर से अपनी नाम राशि जान सकते हैं और ये राशिफल अपनी नाम राशि से देख व सुन सकते हैं। और कौन-कौन से अक्षर कुंभ राशि में आते हैं वो आप वीडियो में देख सकते हैं और अपनी राशि जान सकते हैं। 11 नवंबर से शुरू करते हैं, चंद्रमा का गोचर जानते हैं पहले किस तरह का रहेगा 11 नवंबर से 20 नवंबर तक। तो 11 नवंबर को चंद्रमा मकर राशि में रहेंगे। मकर राशि कुंभ राशि वालों का 12वां भाव है और वहां पर शनि और गुरु पहले से ही हैं। तो 11 नवंबर को चंद्रमा का गोचर मकर राशि में होगा, तो आपको थोड़ा आलस्य से बचना होगा। अगर कोई भी कार्य आपका विदेशी कंपनियों से जुड़ा है या विदेशी कारोबार है या विदेश से डायरेक्ट आपका एक्सपोर्ट इंपोर्ट का व्यापार है तो आज के दिन आपको फ़ायदा मिलने वाला है। 11 नवंबर को फ़ायदा होगा। अगर आपका कोई हॉस्पिटल क्षेत्र से जुड़ा हुआ कार्य है, यानी कि आप कोई पैथोलॉजी लैब चलाते हैं, कोई क्लिनिक चलाते हैं, कोई हॉस्पिटल चलाते हैं, या इनमें आप कार्य करते हैं, या आप डॉक्टर हैं, नर्स हैं, ऐसा कोई कार्य आपका है जो कि आपका चिकित्सा क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, तो आज के दिन आपको लाभ मिलने वाला है। इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। अगर आप कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको सोच समझ कर करना है, जांच परख कर करना है। बिना जांचे परखे कोई इन्वेस्टमेंट ना करें आज के दिन। व्यर्थ के विवादों से बचें। दृष्टि आपके चंद्रमा की रहेगी छठे भाव पर और छठे भाव के स्वामी भी चंद्रमा हैं और बारहवें भाव में शनि और गुरु का भी गोचर है। शनि राशि स्वामी हैं और बारहवें भाव के स्वामी भी हैं, तो खर्चों की अधिकता बनी रहेगी। गुरुदेव की दृष्टि छठे भाव पर है। ऋण रोग शत्रु हैं तो इनमें आपको आराम मिलेगी, यानी जो कर्ज है अगर देना चाहते हैं तो आज के दिन दे सकते हैं, आपका उतर सकता है। और रोग अगर कोई है पहले से तो आज के दिन उसमें आप देखेंगे कि आराम रहेगी। और अगर कोई छोटी मोटी समस्या 5 7 10 दिनों से है तो उसमें आपको पूरी तरह आराम भी मिल सकती है, क्योंकि चंद्रमा की दृष्टि ऋण रोग शत्रु के भाव पर है और चंद्रमा में कर्क राशि भी है तो चंद्रमा की अपनी राशि भी है, तो इसलिए उसमें आराम मिलेगा। अगर कोई लोन वगैरह लेना चाहते हैं तो आपका इस समय यानी 11 नवंबर के दिन पास हो सकता है। शत्रु आप पर हावी नहीं रह पाएंगे। तो इस तरह का कुछ मिला जुला सा परिणाम 11 नवंबर को आपका रहने वाला है।
बारह और तेरह नवंबर की बात करें तो चंद्रमा कुंभ राशि में रहेंगे, आपके प्रथम भाव में रहेंगे। प्रथम भाव में चंद्रमा के गोचर के परिणाम बहुत ही अच्छे होते हैं। प्रथम भाव में रहेंगे, प्रथम भाव आपको खुद को दिखाता है तो आपका भाग्य उदय होगा, आप स्वास्थ्यवान रहेंगे, यानी स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा, व्यापार कारोबार अच्छा रहेगा, जीवन साथी से संबंध अच्छे रहेंगे और जीवन साथी अगर कोई व्यापार या नौकरी करते हैं तो उससे आपको लाभ मिलेगा, व्यापारिक पार्टनर से लाभ मिलेगा, व्यापार कारोबार में लाभ मिलेगा, व्यापारिक पार्टनर से संबंध अच्छे रहेंगे, जीवन साथी से संबंध अच्छे रहेंगे, प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे। तो इस तरह के सारे संबंध आपके रहेंगे। मतलब ग्यारह और तेरह नवंबर का जो दिन है कुंभ राशि वालों के लिए अच्छा रहने वाला है, इसमें कोई संदेह नहीं है। धन के मामले में भी, व्यापार कारोबार में भी और नौकरी में भी और आपके पारिवारिक संबंधों में भी, सभी में ये दोनों दिन आपके अच्छे जाने वाले हैं। चौदह, पंद्रह और सोलह नवंबर की बात करें, चौदह तारीख को सुबह दस बजकर ग्यारह मिनट से चंद्रमा मीन राशि में प्रवेश करेंगे, यानी आपके दूसरे भाव में करेंगे। और चौदह तारीख को सुबह दस बजे तक वही परिणाम रहेंगे जो बारह और तेरह को मैंने बोले हैं, क्योंकि चंद्रमा आपके प्रथम भाव कुंभ राशि में ही रहेंगे। और दस बजकर ग्यारह मिनट पर चौदह तारीख को चंद्रमा मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे, दूसरे भाव में कर जाएंगे और यहाँ पर सोलह नवंबर तक रहेंगे। तो चौदह, पंद्रह और सोलह नवंबर को चंद्रमा दूसरे भाव में रहेंगे, मीन राशि में रहेंगे, अष्टम भाव पर दृष्टि रहेगी। तो आपको अपनी वाणी पर संयम रखना होगा, परिवार में कोई वाद विवाद से बचना होगा, माता के वाद विवाद से बचना होगा और आपको ससुराल पक्ष से वाद विवाद से बचना होगा। ये भी ध्यान रखें कि आप ससुराल पक्ष से कोई वाद विवाद इस समय पर ना करें। जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान आपको रखना होगा। बाकी इन तीनों दिनों में धन के मामले में अचानक लाभ भी हो सकता है, लेकिन खर्चे बढ़े रहेंगे और अचानक हानि भी हो सकती है, इस बात का ध्यान रखें। तो कुल मिलाकर सामान्य परिणाम रहेंगे चौदह, पंद्रह और सोलह नवंबर को। सत्रह और अट्ठारह नवंबर को चंद्रमा मेष राशि में रहेंगे, यानी कुंभ राशि वालों के तीसरे भाव में रहेंगे। तीसरे भाव में चंद्रमा के गोचर के परिणाम अच्छे होते हैं। भाग्य का साथ आपको मिलेगा, पिता से सहयोग मिलेगा, छोटे भाई बहनों से सहयोग मिलेगा, मित्रों से सहयोग मिलेगा। छोटे भाई बहन अगर आपके साथ में हैं, परिवार में रहते हैं, आपके साथ रहते हैं और आप उनसे जुड़े हुए हैं पूरी तरह से, और अगर वो कोई व्यापार कारोबार करते हैं तो उससे आज के दिन यानी सत्रह और अठारह नवंबर को आपको उनसे लाभ मिल सकता है। और ऊर्जा उत्साह तो बहुत भरपूर रहेगा आपका, और आप मानसिक तनाव भी नहीं रहेगा। मित्रों तथा छोटे भाई बहनों से लाभ तो मिलना ही मिलना है। कोई छोटी यात्रा भी कर सकते हैं आप सत्रह और अट्ठारह नवंबर को, या कोई छोटी यात्रा या बड़ी यात्रा का प्लान भी आप कर सकते हैं आगे के लिए, या यात्रा पर जा भी सकते हैं। और व्यापार कारोबार में जो भी यात्रा होगी वो लाभदायक हो सकती है, इस समय पर आपको लाभ मिल सकता है।
उन्नीस और 20 नवंबर की बात करें तो 19 और 20 नवंबर को चंद्रमा वृषभ राशि में रहेंगे और वृषभ राशि जो है कुंभ राशि वालों का चौथा भाव है। तो वृषभ राशि में जब चंद्रमा रहेंगे, चौथे भाव में रहेंगे 19 और 20 नवंबर को, और वृषभ राशि आपके चौथे भाव में पड़ती है जहां पर राहु और केतु का गोचर भी है। तो राहु और केतु का गोचर भी है तो यहाँ पर और वृषभ राशि है, और तो 19 और 20 नवंबर को चंद्रमा वृषभ राशि में ही हैं, चौथे भाव में भी हैं। और 19 नवंबर को चंद्रमा पर ग्रहण भी है, यानी चंद्र ग्रहण भी है। हालांकि भारत में इसका कोई ज़्यादा वो नहीं है, क्योंकि भारत में ये बहुत ही अरुणाचल और असम के अलावा कहीं पर नहीं दिख रहा है। वहाँ पर थोड़े से समय के लिए, वो भी समाप्ति के समय पर दिखेगा, तो इसका कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं कह सकते हैं, फिर भी प्रभाव तो ग्रहण का रहता ही है। तो 19 और 20 तारीख को आपको माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। व्यापार कारोबार में अचानक लाभ हो सकता है, लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि कोई अचानक हानि भी हो सकती है, लेकिन लाभ के चांस ज़्यादा रहेंगे, पर माता के स्वास्थ्य का ध्यान आपको रखना होगा। परिवार के लोगों से वाद विवाद से बचना होगा। परिवार के लोगों से कोई भी वाद विवाद आप बिल्कुल भी ना करें। परिवार के सदस्यों से तालमेल बनाकर चलें। माता पिता, माता के खासकर स्वास्थ्य का ध्यान आपको रखना होगा। पिता से भी कोई बहस वगैरह ना करें। पिता का, पिता से भी कोई भी ऐसे वाद विवाद ना करें। कुल मिलाकर पारिवारिक सदस्यों से आपको किसी से भी वाद विवाद नहीं करना है। परिवार के सदस्यों से तालमेल बनाकर रखना है। कोई भी ऐसी बातें नहीं करनी है जिनमें कोई भी ऐसी बात हो जिससे कि घर परिवार में मतभेद पैदा हो, इस बात का ध्यान रखें। बाकी कुल मिलाकर ये 11 से 20 नवंबर तक का समय अच्छा ही जाने वाला है, कोई बहुत दिक्कत वाली बातें नहीं है। चलिए उपाय की पहले बात करते हैं, उपाय की बात कर लेते हैं। तो उपाय की बात करें तो आप इस समय पर शुक्रवार वाले दिन मंदिर में सफ़ेद चावल का दान आप कर सकते हैं और सूर्य को जल दें आप तांबे के लोटे से रोजाना सुबह नहा धोकर, तो उससे भी काफ़ी लाभ मिलने वाला है। तो ये भी उपाय कर सकते हैं। और शनिवार को सरसों के तेल का दान कर सकते हैं, किसी एक गरीब मजदूर की मदद कर दें, ज़्यादा ना कर सकें तो शनिवार वाले दिन किसी भी गरीब आदमी को खाना खिला दें या उसकी मदद कर दें, या शनि मंदिर वगैरह जाकर कहीं पे अगर कोई गरीब मिलता है तो उसको कुछ दान कर दें, तो इससे भी आपको लाभ मिलेगा। तो इसमें से जो भी उपाय आप आसानी से कर पाएँ कर दें, आपको लाभ निश्चित ही मिलेगा। तो मित्रों, आज मैंने आपको कुंभ राशि वालों का 11 नवंबर से 20 नवंबर तक के राशिफल के बारे में कुछ चर्चा की। ये राशिफल सामान्य राशिफल है, ये सभी जातकों पर पूर्ण रूप से प्रभावी होगा ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है, क्योंकि आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति और आपकी वर्तमान दशा और अंतर्दशा और फिर ग्रहों के गोचर की स्थिति, इन सभी बातों पर बहुत कुछ निर्भर करता है। आप सभी स्वस्थ रहें, आयुष्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना है। जय श्री कृष्ण।